सनातन हिंदू धर्म में गरुड़ पुराण ग्रंथ का विशेष महत्व है। गरुड़ पुराण अठारह महापुराणों में से ऐसा ग्रंथ है जिसमें भगवान विष्णु द्वारा मृत्यु, स्वर्ग, नर्क और पाप पुण्य के कर्मों को बतलाया गया है। इस ग्रंथ के आचार खंड के अनुसार इन लोगों के घर भोजन करने से व्यक्ति पाप का भागी बन जाता है। नंबर एक, साहूकार। साहूकार या सूदखोर व्यक्ति के घर भोजन नहीं करना चाहिए। इसके पीछे की वजह यह है कि ये लोग दूसरों की मजबूरी और उनकी कठिन परिस्थितियों का फ़ायदा उठाते हैं। ऐसे में दूसरों की तकलीफ़ से कमाए गए धन से जो भोजन बनता है, उस भोजन को करने से व्यक्ति पाप का भागी बन जाता है। नंबर दो, किन्नर के घर। किन्नर को दान देने से बहुत पुण्य लगता है, लेकिन इनके घर कभी भी भोजन नहीं करना चाहिए। इसका कारण यह है कि किन्नर कई तरह के लोगों से पैसा मांगते हैं, जिनमें अच्छे और बुरे सभी होते हैं, इसलिए इनके घर पर भोजन करने की मनाही होती है। नंबर तीन, बेटी के घर। हिंदू धर्म शास्त्रों में पिता द्वारा अपनी बेटी की ससुराल में भोजन करना भी वर्जित बताया गया है। ऐसा कहा जाता है, बेटी के घर पिता जितना भोजन करता है उसका चार गुना उसको चुकाना पड़ता है। अगर ऐसी परिस्थिति बन जाए तो जितना बेटी के घर खाते हैं उससे थोड़ा ज़्यादा उसे उपहार स्वरूप दे दें। नंबर चार, रोगी व्यक्ति के घर। रोगी व्यक्ति के घर पर कभी भी भोजन ना करें, इसलिए क्योंकि रोगी व्यक्ति शारीरिक परेशानियों से ग्रसित रहता है। ऐसे में इनके घर पर भोजन करके आप इन्हें और कष्ट दे सकते हैं। इसलिए रोगी व्यक्ति के घर जब भी कोई इनका हाल पूछने जाता है तो खाली हाथ नहीं जाता, बल्कि इनके लिए फल या खाने पीने की चीज़ें अपने साथ लेकर ज़रूर जाता है। वीडियो पसंद आई हो तो ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।